खबर इंडिया सेवन।
देखिए, हमने अपनी समस्या को लेके दो तारीख को जो भारत बंद का एक आंदोलन शुरू किया है, वो हमारी पीड़ा है और वो हम देश की सरकार को और देश के अपने तमाम भाइयों को बताना चाहते हैं कि हमारी ये समस्या है, उस समस्या का कोई ना कोई समाधान होना चाहिए।
लेकिन उग्र प्रदर्शन कहाँ तक सही था पूरे देश के अंदर आप लोगों ने?
देखिए, हमने उस दिन भी कहा था और आज भी बोल रहे हैं, ये उग्र प्रदर्शन जो हुआ है, हमारी भावनाओं को, जो हमने अपनी भावनाओं को प्रदर्शित किया है लोगों के सामने, वो हमने संवैधानिक तौर पे किया है। कुछ लोगों, बाहरी लोगों ने आके हमारे आंदोलन को बदनाम करने का और हमारे आंदोलन को बिगाड़ने का काम किया है। एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको बता दें, हम सहारनपुर में कलेक्ट्रेट के सामने से जब गुजरने लगे, हमारे पास खुद 20 से 22 लड़के आए जिन्होंने मुंह पे नकाब बांधा हुआ था और उन लोगों को हम नहीं जानते, ना ही वो हमारे किसी संगठन से जुड़े हुए लोग हैं। और उन लोगों ने आके हमसे कहा कि भैया हम आ गए हैं और ये अगर मार्केट नहीं बंद करते तो इन मार्केटों में हम आग लगा देंगे। हमने उन लोगों को जब भी वहीं पे रोका और उनसे कहा कि आप पहले नकाब उतारें और हमारे साथ अगर आपको इस आंदोलन में शरीक होना है, अगर आपको हमारे साथ इस आंदोलन में चलना है तो आपको नकाब उतार के चलना पड़ेगा।
कौन थे वो लोग आपकी नज़र में, क्या कहते हैं?
नहीं, देखिए, हम उन लोगों को नहीं जानते। हमने यहाँ के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक को कहा है उनके बारे में कि उन लोगों की जांच की जाए और उन लोगों को हमें भी बताया जाए कि वो कौन लोग थे, वो कौन बाहरी लोग थे जो इस तरीके के आंदोलन को बिगाड़ना चाहते थे। जैसे मैं आपको एक और एग्जाम्पल के तरीके साथ बता दूं, मुजफ्फरनगर के अंदर हमारे साथी शांतिप्रिय तरीके से आंदोलन चला रहे थे, वहाँ पे भी कुछ नकाबपोश लोग आए, उन लोगों ने वहाँ दंगा भड़काने का काम किया। रुड़की के अंदर भी हमारे लोग शांतिप्रिय तरीके से आंदोलन चला रहे थे, उन लोगों ने वहाँ नकाबपोश लोगों ने उस आंदोलन को बिगाड़ने का काम किया। मेरठ के अंदर इसी तरीके से घटना को अंजाम देने का काम किया, मध्य प्रदेश के अंदर इसी तरीके से अंजाम देने का काम किया। तो हमें ऐसा लगता है कि भारत के अंदर ये पहला एक ऐसा आंदोलन था जिस आंदोलन का एक व्यापक रूप लिया जा रहा था, जिस आंदोलन से भारत को, भारत के बाबा साहब को मानने वाले लोग, भारतीय संविधान में आस्था रखने वाले लोग अपने संवैधानिक हितों को जो हमें मिले हैं भारतीय संविधान के तहत, उन हितों को लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, भारत सरकार तक पहुंचाना चाहते थे। सुप्रीम कोर्ट के जो गलत आदेश है उस आदेश को सही कराने के लिए भारत सरकार पर दबाव डालना चाहते थे, लेकिन कुछ तथाकथित लोग जो इस देश के अंदर नहीं चाहते कि दलित समाज के लोग भी अपनी बात रखें, उन लोगों ने इस आंदोलन को बिगाड़ने का पूरा कोशिश की है।
कौन है आपकी नज़र में? क्या आप बीजेपी को दोषी मानते हैं या किसको दोषी मानते हैं?
देखिए, मैं पूरी तरह इस मामले में मैं आरएसएस को दोषी मानता हूं और हमें ऐसा लगता है कि वो आरएसएस के लोग हो सकते हैं।
देश प्रदेश की बड़ी खबरों को देखने के लिए खबर इंडिया सेवन को सब्सक्राइब कीजिए और अपने मोबाइल पर सबसे पहले और फ्री में खबर देखने के लिए बेल आइकन दबाएं।